बिते मार्च महने से जारी लॉकडाउन ने व्यापारियों की कमर तोड़ कर रख दी है नतीजतन भेल, पानिपुरी, चाठ भंडार और ओमलेट के हाठ ठेला चालकों पर भुकमरी की नवपत आ गई है ऐसे में इस विशे के संधर में दिग्रस तैसिल कार्याले को ग्यापन सौब कर भेल, पानिपुरी, चाठ भंडार आदी व्यावसाय शुरू करने की मांग व्यावसाय को ने की है कोरना संक्रामन के प्राधुर्भाओ को रोकने के उद्देश से मार्च महने से शुरू हुए लोगडाउन से लोगों के आर्थिक स्तिती चौपट हो गई है बड़े और छोटे व्यावसाय साइथ हर कोई आर्थिक समस्याओं से जूझ रहा है ऐसे में फेल पानिपूरी ओमलेट आदी व्यावसाय भी व्यावसाय ठप होने से घोर आर्थिक संकट के शिकार हो चुके है इसे के चलते शुकरवार को दिग्रश शहर के भेल, पानिपूरी, ओमलेट, आधी छोटे व्यावसाई को ने उनने व्यावसाई शुरू करने की अनुमती प्रदान करने की इजाज़त दी जाए ऐसी मांग को लेकर स्तानिय तैसिलदार को ग्यावन सौपा, बड़ी संख्या में उपस्तीत व्यावसाईयों ने तैसिलदार राजेश वजिरे के समक्ष मार्च महा से जारी आर्थिक संकट सहित घरबार चलाने में आरही दिक्कतों का पखान करते हुए, उपरोगत व्याव में संतोष खंडारे, सलिम चवहान, राजकुमार, प्रजापती, दीपक गावंडे, धिरज बहोल, प्रकाज बहोल, मिथिलेज बहोल, लखन बहोल, लतिप शहा, जैसवाल, लक्षमन काठेडे, विजय गीरे, रविंदर अठरकर, राजींदर अठरकर, सागर दुर्गे, अमर बहोल, उमेश खंडारे, आदी ने हस्ताक्षर किये है, मालुम हो कि हाल ही में पानपटी चालकों ने भी इसी आशय का ग्यापन तैसिल कार्याले के सुपुर्द किया था, बहरहाल, धीरे-धीरे अनलॉक हो रहे मार्केट, तथा सारवज निकस्तानों के मदनदर उमी लगाई जा सकती है कि जल्द ही राज्य सरकार भी छोटे व्यावसाइकों की आर्थिक समस्या को ध्यान में रख कर उने राहत प्रदान करेगी, इन बीचन न्यूस के लिए जबेर खान के रिपोर्ट